Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में नए MOCK TEST के संबंध में, जो कि संबंधित है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा से। और अगर आपने पहले के MOCK TEST नहीं किए हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में MOCK TEST की प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया जाएगा। और अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। इस वीडियो में आपको सामाजिक अध्ययन, शिक्षण कौशल और बाल मनोविज्ञान के प्रश्न मिलेंगे, यानी थर्टी प्रश्न आपको इस वीडियो में मिलेंगे। और जितने भी प्रश्न आप सही कर पाते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। और लाइक करने का टारगेट रहेगा दो सौ। दो सौ लोग लगभग जो है लाइक करना मत भूलिएगा। इससे ज़्यादा भी हो जाएगा तब भी कोई बात नहीं है। खैर छोड़िए इन सब बातों को और शुरू करते हैं। पेन और पेपर उठा लीजिए और लिखना चालू कीजिए। पहला प्रश्न है, रस्किन के अनुसार कला क्या है? तो ये है कला जो है सौंदर्य है, ऑप्शन इसका बी सही है। अगला है, सामाजिक अध्ययन लोगों तथा सामाजिक एवं भौतिक वातावरण के प्रति उनकी पारस्परिक क्रिया से संबंधित है। यह परिभाषा है किसकी? ये परिभाषा है राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। इसका ऑप्शन बी सही है। देखिए कुछ प्रश्न टफ मिलेंगे, कुछ प्रश्न बहुत ही आसान मिलेंगे, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, क्योंकि जो प्रश्न आपको नहीं आते हैं तो आपको पता चल जाएंगे। और अगर बाई चांस कोई भी प्रश्न आ जाता है तो आप कर भी सकेंगे एग्ज़ाम में। अगला है, सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत भूगोल शिक्षण हेतु सर्वाधिक उपयोगी सहायक शिक्षण सामग्री है। मानचित्र, समय रेखाचित्र, फ्लैश कार्ड, बैरोमीटर। तो ये है मानचित्र। अगला है, इतिहास हमारे संपूर्ण भूतकाल का वैज्ञानिक अध्ययन तथा लेखा जोखा है, कथन है। तो ये कथन है प्रोफेसर घाटे का, ऑप्शन सी सही है इसका। अगला है, भारत की प्रथम महिला आईपीएस अफसर हैं। तो ये हैं किरण बेदी जी, ऑप्शन सी सही है इसका।
अगला प्रश्न है, असम का प्रसिद्ध एक सींग वाला गैंडे वाला वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो यह है काजीरंगा। इसका ऑप्शन आपका बी सही होगा।
निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? बेसाल्ट, चूना पत्थर, स्लेट, ग्रेफाइट।
तो आग्नेय चट्टान का उदाहरण है बेसाल्ट, पहला ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, पृथ्वी के वातावरण की किस सतह में ओजोन परत पाई जाती है? ये पाई जाती है स्ट्रेटोस्फीयर, ऑप्शन बी, जिसे समताप मंडल कहा जाता है। अगला है, सिख धर्म के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन है? तो आपको पता होगा गुरु नानक जी हैं, ऑप्शन डी सही है इसका। अगला है, भूकंप की तीव्रता नापने का यंत्र है, सभी को पता होगा, ऑप्शन बी सही है इसका, सिस्मोग्राफ। देखिए हमारा दस प्रश्न समाप्त होते हैं, अब है हमारा शिक्षण कौशल। अगला है, विद्यालय का कार्य होता है, इसका ऑप्शन आपका डी सही है, संस्कृत का संचरण, संस्कृत का संरक्षण, संस्कृत का परिष्करण, संस्कृत के नए प्रतिरूपों का निर्माण, ये विद्यालय के सभी कार्य हैं। अगला है, शिक्षा की प्रक्रिया के अंग होते हैं, इसका ऑप्शन आपका डी सही है, ये सभी। अगला है, छात्रों को ठीक, शाबाश, बहुत अच्छा कहना है, तो इसका ऑप्शन आपका सी सही है, सकारात्मक शाब्दिक पुनर्बलन। अगला है, किस आयु वर्ग के बच्चे शिक्षा के अधिकार की परिधि में नहीं आते? इसका ऑप्शन आपका बी सही है, जीरो से पाँच वर्ष के बालक जो हैं शिक्षा के अधिकार के परिधि में या अधिकार के अंतर्गत नहीं आते हैं। अगला है, भारतीय संविधान में निहित मूल्य हैं स्वतंत्रता, धर्मनिरपेक्षता, भेदभाव या उपरोक्त सभी। तो इसका ऑप्शन आपका डी सही है, उपरोक्त सभी। अगला है, वैदिक काल में शिक्षा का सत्र कब से प्रारंभ होता है? तो इसका ऑप्शन आपका सही है जो आप सोच रहे हैं, श्रावण पूर्णिमा, बी ऑप्शन। अगला है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय को नष्ट किसने किया?
तो ये किया था बख्तियार खिलजी, ऑप्शन बी सही है इसका। अगला है शिक्षण सूत्र का प्रभाव पड़ता है। पहला ऑप्शन इसका सही है शिक्षण पर। अगला है वर्तमान समय में शिक्षक की भूमिका है। तो इसका ऑप्शन आपका बी सही है, सुगमकर्ता की भूमिका जो है शिक्षक निभाता है। अगला है प्राथमिक स्तर पर बच्चों के लिए संगीत, कहानी कहने, नाटक कला, शिल्प कला, खेल आदि जैसी गतिविधियों का संचालन होना चाहिए। तो इसका ऑप्शन पहला सही है, सप्ताह में एक बार। देखिए हमारा शिक्षण कौशल समाप्त होता है। अब बढ़ते हैं बाल मनोविज्ञान की तरफ। तो पहला प्रश्न है इसमें, जब बच्चे एक विशेष संख्या में पुस्तक पढ़ते हैं तो उन्हें एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। यह रणनीति शायद अधिक समय तक काम ना करे क्योंकि आपको बताना है। तो ध्यान से पढ़िए और इसका उत्तर बताइए। तो I think आपका जवाब अब तक आपको मिल गया होगा। इसका ऑप्शन आपका जो सही है वो सही है पहला। यह संभवतः बच्चों को केवल प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए पुस्तकों को पढ़ने की तरफ ले जा रहा है या ले जा सकता है, इसीलिए इसका ऑप्शन आपका पहला सही है। बाकी जो ऑप्शन है वो सब गलत है। तो अगला प्रश्न है, किसी कक्षा में शिक्षक की भूमिका है। आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें। तो इसका ऑप्शन आपका सही है, शायद आपको आपका आंसर मिल गया होगा, ऑप्शन बी। सीखने की विश्व विश्वसनीय स्थितियाँ जुटाना और शिक्षार्थियों को स्वतंत्र चिंतन की सुविधा देना, ऑप्शन बी सही है इसका।
अगला है मानसिक संरचनाएँ जो चिंतन के निर्माण प्रखंड हैं, इसके लिए पियाजे ने किस शब्द का प्रयोग किया है? तो इसके लिए पियाजे ने किया है स्कीमा का प्रयोग। इसका ऑप्शन जो है सी सही है। अगला प्रश्न है, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे स्वयं से क्यों बोलते हैं? तो इसका ऑप्शन आपका ऑप्शन सही है, ऑप्शन डी, बच्चे अपने कार्य को दिशा देने के लिए बोलते हैं। ऑप्शन डी सही है इसका, वाइगोत्स्की ने यह कहा है। अगला है, अधिगम अशक्तता वाले बच्चों को एक समान दिखाई देने वाले अक्षरों या वर्णों में भ्रम होता है। बच्चे दृश्य शब्दों को आसानी से पहचानते और समझते हैं। बच्चों का मानसिक विकास मंद होता है। बच्चे निम्न बुद्धि वाले होते हैं। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका ऑप्शन आपका सही है पहला, बच्चों को एक समान दिखाई देने वाले अक्षरों और वर्णों में भ्रम होता है। अगला है, प्रतिभाशाली होने का संकेत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो इसका ऑप्शन आपका सही है ऑप्शन बी, दूसरों का साथ लड़ना। अगला है, विशिष्ट बालकों की शिक्षा हेतु शिक्षक को ध्यान देना चाहिए। तो इसका ऑप्शन आपका सही है ऑप्शन सी, व्यक्तिगत आवश्यकताओं व समस्याओं पर। अगला है, विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? ये संबंधित है निरंतरता के सिद्धांत से, ऑप्शन डी सही है। अगला है, सामान्य गर्भधारण के कितने दिन बाद शिशु का जन्म होता है?
ये होता है 280 दिन के बाद। ऑप्शन सी सही इसका। लास्ट प्रश्न है हमारा इस वीडियो का, जन्म के समय नवजात शिशु की औसत लंबाई क्या होती है? तो ये होती है साढ़े उन्नीस इंच या लगभग बीस इंच। तो देखिए थर्टी प्रश्न हमारे समाप्त होते हैं और जितने प्रश्न आप सही करते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you friends, आपका मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।